हेलो, what's up guys, कैसे आप सब, मैं डॉक्टर राजेश, एक बार फिर से आप सब के सामने आया हूँ, नहीं वीडियो लेके और इस वीडियो में आपको बताऊंगा, पांच ऐसे आदतें, जिससे हेरफोल होता है, हमें पता ही नहीं होता हम वो आदतें, कुछ ऐसी हमारी रूटी और दोस्तों, इनके बारे में बात करूँगा, चली शुरू करते हैं, नमश्कर दोस्तों, मैं डॉक्टर राजेश, हेर ट्रांस्परेंट स्पेशलिस्ट, स्किन केर एक्सपर्ट, ब्यूटी एक्सपर्ट और आपको दोस्त और होस्ट, अगर आप पहली बार हमारी वीड डेते हैं complete updated treatments देते हैं इसके साथ साथ हम offer Wai dieu बनाते हैं आप वहाँ को दूर करते हैं, वहाँ को दूर करने वाली वीडियो भी हम बनाते हैं, आज बताने वालों दोस्तों हमने बहुत वार सुना होगा कि, बहुत सो लोग होते हैं, आपके घर में भी आपने देखा होगा, आ या फिर आपने खुद ने अजमाया भी होगा कि, हेर फ करवाते हो, SPA करवाते हो, SALON वाले से TREATMENT करवाते हो, PARALLE वाले से TREATMENT करवाते हो, आप AIRVYTHIC TREATMENT करवाते हो, HOMIOPER THIGUNANI, MODERN, और पतानी क्या क्या TREATMENTS, स्मिन उक्सिडिल उस करते हो, Dermaroller आप यूज कर लेते हो, PRP यूज कर लेते हो, उसके बावजूद दोस्तों, उसके बावजूद हेरफॉल रुक्निया का नाम नहीं लेता, ऐसा होता है, बहुत लोगों के साथ होता है, ऐसा क्यों होता है दोस्तों, बता दो कि, आप सब क आप सॉल्व नहीं होगी, आज मैं आपको पांच से बतानी जा रहा हूं बाते हैं, जो आपके बालों के दुश्मन हैं, लेकिन आप यूज करते हैं अपनी लाइफ में, जिया दोस्तों, मैं भी यूज करते हूं, आप भी यूज करते हैं, हम सब यूज करते हैं, और, कि नमक तो सबजी में खाते हैं, रोटी में खाते हैं, हम नमक तो सभी खाते हैं, लेकिन सबके हेरफॉल क्यों नहीं होता, सबके गंजापन क्यों नहीं होता, ये बात हमारे माइन में आती है, बिल्कुल दोस्तों, नमक जो होता है, अब देखते हो कि नमक प्रयोग आज क ता-"मЬ एतना बढ़ गया है आव फाश्ट फूड के रूप में अचार के रूप में करते है जो रोटी में करते हैं पहले नमक औता था वो कफी पैर दूवर आता था लोग घरों में बनाते हैं आग का नमक में कैमेगल्स का प्योड नमक नहीं आता, उसके साइट्ट फेक्स से बाल गिरते हैं, दोस्तों, अच्छेण में आप देख रहे हो कि आज़ हेर्फोल का पेशन्ट हर घर में हैं, हीरलोस का पेशन्ट हर घर में हर घर में देखली जाए आप, किसी ना किसी शक्स को हेर लोस की प्रवलम जरूर मिलेगी आपको तावे मेल हो या फी मेल एक शक्स आपको जरूर मिल जाएगा तो नमक आपके बालों का दुश्मन है दोस्तों मैं यह नहीं कहता कि आप नमक बिल्कुल बंद कर दीजिए नमक जरूरी भी है मारी बॉड़ी के लिए लेकिन नमक की मात्रा कम कर दीजिए कम कैसे कर सकते हो आप नमक नमक का अल्टरिनेट होता है जो वाइट नमक है जो वाइट साल्ट है उसका अल्टरिनेट है सेंधा नमक आयरवेद में भी सेंधा नमक के बारे में बताया हुआ है सेंधा नमक के बहुत फाइदे हैं दोस्तों BP भी नहीं बढ़ता और बालों के लिए भी बिल्कुल नुक्सान दाए नहीं है जो वाइट नमक आप खाते हैं आयोडिन युक नमक आप बोलते हो तो आप सेंधा नमक युज़ कीजिए उसके कोई side effect नहीं है बैनिफिट्स ही है आप सबजी में सेंधा नमक डालिए सलात पे सेंधा नमक डालिए फास्ट फूड में भी सेंधा नमक का युज़ कीजी दोस्तों दूसरी बात आती है वो है चिनी, शुगर दोस्तों ये भी शोकने वाली बात है कि चीनी भी हम सब के घर में यूज होती है हम सब खाते हैं दोस्तों चीनी में भी बहुत केमिकल्स होते हैं चीनी जो होती है हमारी ब्लड की वैसल्स जो होती है उनको संकुचित कर देती है सुंकुचित कर देनी से जो blood जो है nutrition है बालों में नहीं पहुंच पाता बाल कमजोर हो जाते हैं बाल पतले हो जाते हैं इसका एक life proof आपको बता दूँ दोस्तों कि आपने देखा हो कि diabetes patient होते हैं उनके blood में sugar की level जादा होती है तो diabetic patients जाए वो male हो जाए वो female हो जाए बच्चा हो सभी में सभी के hairs पतले होते हैं या फिर white होते हैं देखा होगा आपने आपने ट्राइ भी किया होगा अगर आपने notice नहीं किया तो notice करना diabetic patients के most of 19% लोगों में बाल पतले होते हैं यही रिजन है कि चीनी जो होती है वो बालों को पतला करती है क्योंकि वहाँ पे blood supply को वो constrict करती है security है तो दोस्तों चीनी और नमक यह दो सफेज जहर बताए गए हैं आयरवेद में भी बताए गए हैं और भी चीनी और नमक के बहुत से दुष्परिणाम आपको सामने आते हैं लेकिन बालों में सबसे बड़ा important रोल होता है चीनी और नमक तो दोस्तों में बताया था कि हम daily use करते हैं मैं पता ही नहीं होता तो चीनी हो गया नमक हो गया तीसरी बात आती है chemical use अब बहुत से लोग होते हैं जो पोलते हैं कि मैं तो बालों में chemical use ही नहीं करता ना तो बालों में spray यूज करता ना जल यूज करता लेकिन दोस्तों यहां पर chemical use सिर्फ बालों में इंटरनल केमिकल का प्रयोग भी हम करते हैं दोस्तों चाहिए हम टिबाबंद मेच्कें उर्लीद धाल किरेंधे Çaट Al-Nam бывает tutti, हम जरोते होगी और सब्सकेते ही सब्सक्राइबल सब्सक्राइब कोुझा है उडेप्ध आर्इवाइज में इसके आसे हम आपक देखते हैं कि दिस्पोजेबल का होता है अला साथ गया है मैरीज में पार्टी तो दोस्तों प्लेड बिदेन को घिरा देते हैं तो तीन काज़े होगे नमक होगी चीनी होगी कैमिकल यूज चोथा अगर दोस्तों, गर्मी, अब गर्मी का प्रयोग, बहुत ही बड़ी एक्जम्पल समझातों, एक पेड़ पोदा कोई भी होता है, उसके जड़ में आप डेली गरम पानी डालिए, उबलता हुआ पानी गरम पानी डेली जालिए, आप देखोगे कि महज 5-7 दिनों में यह दो-oration दिन दिन में हरा बड़ा जो खुलफूलों वाला खुश्भू देने वाला पोदा था गरम पानी से मर्झा गिया है, वैसे ही होता है दोस्तों, गर्मी से बाल मर्झा जाते हैं, कमजोर हो जाते हैं, पतले हो जाते हैं, गर्मी का मतलब यह नहीं है, कि अब धू जेसे ह हमारी बोडी के ही इंककर गुष्छटों करते हैं किसी इंककर था पी5 जो है कम जोर होते हैं बहुत जिए असर ए taps हर दोस्तों Een डॉस मेरे ऑड्वाईजे को बिल्कुल कमत कर देजिए शानत रहिएए और आपके बाल देखिए, इसके बाद बिल्कुल नहीं गिरेंगे, और बतादों कि इसके साथ गरम पानी का प्रयोग भी नहीं करना है बालों में, धूप में जाते हो, गर्मी से बचते हो, उसका प्रयोग भी आपने नहीं करना है, गर्मी से भी बचके रहना है तो चार चीज़े होगी दोस्तों नमक हो गया इसके साथ मैंने बताया था चेनी हो गी और chemical uses हो गया और हो गया दोस्तों एक चीज रहागी जो थी chemical use हो गया और लाश चीज़ बता दो दोस्तों मैं नेंद ना लेना बहुत से लोग आज के टाइम में जब से internet free मिलने लगा है या फिर बहुत सस्ता internet होगे है तब से हम राद बर night watchman बनके रहते हैं नाइट बर जागते रहते हैं मुबाइल में, laptop में, pc's में हम google surfer करते रहते हैं वीडियोज देखते हैं तो भी करते हैं XYZ हम सोचल मेडिया पर टेस रहते हैं तो उसका कहीं ने कहीं सक बालों पर जुरूर पढ़ते हैं दोस्तों राद बर जागने से हमारी metabolism पर भावित होती है तनाव बंदा जो है अनिद्रा का शिकार होता है तनाव का शिकार होता है hormonal imbalance होता है हमारी body का जो पूरा maintain है balance है वो imbalance हो जाता है brain को और eyes को हमारी relax नहीं मिल पता है उसका सिधा सिधा असर हमारी बालों पर पढ़ता है तो पांस कारण हैं दोस्तों नमक, चीनी, chemical प्रियोग, गर्मी और इसके साथ नीद ना लेना अनीद्रा तो ये पांस कारण आज जी अवोइट कर दीजिए इसके साथ साथ बता दूं कुछ कारण और भी है hygiene भी बहुत important है बालों में तेल ना लगाना ये भी important है इसके साथ साथ जो last important चीज़ है वो smoking drinking तो दोस्तों ये फास्ट फूड और कोल्डिन भी होता है तो दोस्तों ये बाते हैं जो शुरू की पांस बाते हैं इन्हें आप अवोइट करके देखिए और believe me और trust me कि आपके बाल जो है बिलकुल shining हो जाएंगे मजबूत हो जाएंगे hair fall की problem आपकी दूर हो जाएगी फिर रिपीट कर दू 8955224304 कुछ भी advice सहिए में से direct पूछ सकते हो Thank you so much